गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स आज हम हमारी दसवीं कक्षा का नया पाठ सीखने जा रहे हैं, जिसका नाम है कर chale hum fida. बच्चों, यह पाठ पद्य है और यह गाना हमारे देशभक्ति पर हम अक्सर उसे गुनगुनाया करते हैं, जो हमारे मन में उस, हमारे देश के प्रति एक जोश भर जाता है। कर chale hum fida इस कविता का, कविता के कवि है कैफ़ी आज़मी। कवि का असल में नाम है अख्तर हुसैन रिजवी, जो दुनिया में आगे चलकर कैफ़ी नाम से मशहूर हुए। इनकी गणना प्रगतिशील उर्दू कवियों की पहली पंक्तियों में ही की जा, किया जाता है। इनकी कविताओं में एक और सामाजिक और राजनीतिक जागरूकता का समावेश है तो दूसरी ओर हृदय की कोमलता भी है। इन्होंने फ़िल्मों के लिए सैकड़ों बेहतरीन गीत भी लिखे हैं। अपने रचना कर्म के लिए कैफ़ी आज़मी को साहित्य अकादमी पुरस्कार सहित कई पुरस्कारों से नवाजा गया। तो चलो बच्चों, देखते हैं इस कविता को पढ़ने से पहले उसका पाठ प्रवेश क्या है, ये कविता क्या सिखाती है। बच्चों, ज़िंदगी प्राणी मात्र को प्रिय होती है। कोई भी इसे यूँ ही खोना नहीं चाहता। असाध्य रोगी तक जीवन की कामना करता है। जीवन की सुरक्षा के लिए प्रकृति ने न केवल तमाम साधन ही उपलब्ध कराए हैं, बल्कि सभी जीव जंतुओं में उसे सभी जीव जंतुओं में उसे बनाए रखने की भावना भी पिरोई है। इसीलिए शांतिप्रिय जीव भी अपने प्राणों पर संकट आया जान उसकी रक्षा हेतु मुकाबले के लिए तत्पर हो जाते हैं। लेकिन इससे ठीक विपरीत होता है सैनिक का जीवन, जो अपने नहीं, जब औरों के जीवन पर उनकी आज़ादी पर आ बनती है, तब मुकाबले के लिए अपना सीना तान कर खड़ा हो जाता है। यह जानते हुए भी कि उस मुकाबले में औरों की ज़िंदगी और आज़ादी भले ही बची रहे, उसकी अपनी मौत की संभावना सबसे अधिक होती है। परंतु कविता में ऐसे ही सैनिकों के हृदय की आवाज़ बयान करता है, जिन्हें अपने लिए, अपने किए धरे पर नाज है। इन्हें अपने देशवासियों से कुछ अपेक्षाएँ भी है। इसीलिए आइए इसे पढ़कर अपने आप से पूछें कि हम उनकी अपेक्षाएँ पूरी कर रहे हैं या नहीं।
Kar chale hum fida जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। सांस थमती गई, नब्ज जमती गई, फिर भी बढ़ते कदम को न रुकने दिया। कट गए सर हमारे जो कुछ गम नहीं, सर हिमालय का हमने न झुकने दिया। मरते मरते रहा बाकपन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। बच्चों, यहाँ पर फिदा यानी बलिदान, नब्ज यानी नस, बागपन का अर्थ है जवानी का जोश अथवा रक्षा करने की भावना। तो उसका आशय इस तरह से बनता है। यहाँ पर सैनिक कहता है, हे मेरे देशवासियों, मैं और मेरे अन्य सैनिक साथी अपने देश की सुरक्षा के लिए अपना शरीर और अपना प्राण न्यौछावर करके इस दुनिया से जा रहे हैं। अब यह देश तुम्हारे हवाले है, तुम ही इसकी रक्षा करना। देश के लिए लड़ते लड़ते हमारी साँसें रुकने लगी थी, नसें ठंड के कारण जमने लगी थी, फिर भी हम बर्फ से ढकी सीमाओं पर आगे ही आगे बढ़ते चले गए। देश देश की रक्षा करते हुए हमारे सिर कट भी गए तो हमें इस देश की रक्षा करते हुए हमारे सिर कट भी गए तो हमें इसका कोई दुख नहीं। हमें प्रसन्नता है कि हमने जीते जी हिमालय का सर नहीं झुकने दिया। मरते समय भी हमारे मन में बलिदान और संघर्ष का जोश बना रहा। अब हम बलिदान होकर दुनिया से जा रहे हैं, अतः अब देश की जो बागडोर है वो तुम्हारे हाथ में है, इसकी रक्षा करना। तो इस तरह से इस पंक्ति में से सैनिक अपने साथियों को तथा अपने देशवासियों को यानी हमें, आपको यह संबोधित कर रहा है। दूसरी पंक्तियाँ इस तरह से हैं। जिंदा रहने के मौसम बहुत हैं मगर, जिंदा रहने के मौसम बहुत हैं मगर जान देने की रुत रोज़ आती नहीं। हुस्न और इश्क दोनों को रुसवा करे, हुस्न और इश्क को दोनों रुसवा करे, वे जवानी जो खूह में नहाती नहीं। आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। बच्चों, यहाँ पर मौसम का अर्थ दिया गया है अवसर। रुत यानी भी मौसम, समय अथवा अवसर के ही रूप में यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है। हुस्न का अर्थ है सुंदरता, इश्क यानी प्रेम, रुसवा यानी बदना, बदनाम, खून यानी खून। तो इसका आशय इस तरह से बनता है।
हमारे बलिदानी सैनिक अपने अन्य साथियों को कहते हैं, हे मेरे साथियों, ज़िंदगी जीने की तो अवसर बहुत मिलते हैं, परंतु देश के लिए बलिदान होने का पवित्र अवसर कभी-कभी आता है। आज तुम्हारे लिए बलिदान का यह पुण्य अवसर आ गया है। इस समय जो सैनिक अपने इस समय जो सैनिक अपने शत्रु से लड़ता हुआ खून से लथपथ नहीं होगा, वह अपनी धरती के सौंदर्य और प्रेम को बदनाम करेगा। ऐसे सैनिक का देश में व्यर्थ है। आज जो देश की धरती ही हमारे लिए दुल्हन है और तुम्हें हमें इसकी लाज की रक्षा करनी है। अब यह देश तुम्हारे हवाले है, इसकी रक्षा के लिए बलिदान मार्ग पर बढ़ते रहो, आगे चढ़ते रहो। चलो, तो इस तरह से यहाँ पर इस पंक्तियों में उन्होंने हमें यही कहा है कि ये धरती हम सब के लिए एक दुल्हन की तरह है। जिस तरह से व्यक्ति अपनी दुल्हन का हर तरीके से रक्षा करता रहता है, उसी तरह से यहाँ पर उस बलिदानी सैनिक ने हमें यही बताया गया है कि यह धरती एक दुल्हन की तरह है और उसकी लाज रखना ये हर एक व्यक्ति का कर्तव्य है, हर एक देशवासी का है, हर एक सैनिक का है। तीसरी पंक्तियों में इस तरह से कहा गया है, राह कुर्बानियों की न वीरान हो, राह कुर्बानियों की न वीरान हो, तुम सजाते ही रहना नए काफिले। जीत का जश्न इस जश्न के बाद है, जीत का जश्न इस जश्न के बाद है, जिंदगी मौत से मिल रही है गले। बाँध लो अपने सर से कफन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। तो बच्चों, यहाँ पर वीरान यानी सुनी, काफिले यानी यात्रियों का समूह, जश्न यानी खुशी मनाना, मौत से गले मिलना यानी मौत का निमंत्रण देना, सर से कफन बांधना का अर्थ है बलिदान के लिए तैयार होना। तो बच्चों, इसका अर्थ अब हम आशय हम समझ कर लेते हैं। यहाँ पर वही बलिदानी सैनिक कहता है, उसकी राह कभी सुनी नहीं होनी चाहिए, यानी देश के लिए जो बलिदान उन्होंने दिए हैं वो राह जो है वो कभी सुनी नहीं होनी चाहिए। देश के लिए मर मिटने वाले सैनिकों के नए नए जत्थे तैयार होते रहने चाहिए, यानी ग्रुप जो हैं वो तैयार होते रहने चाहिए। वे बलिदान के लिए सहर्ष आगे आते रहने चाहिए। एक बार हमने यह संघर्ष और बलिदान का उत्सव मना लिया तो फिर अगला उत्सव विजय का ही होगा।
उसका आशय यही है कि बलिदान के पद पर हमें विजय अवश्य प्राप्त होगी। देखो, आज ज़िंदगी खुद आगे बढ़कर मौत को गले से लगा रही है। यहाँ आशय यही है कि संघर्षशील नवयुवक उत्साहपूर्वक बलिदान देने को तैयार है तथा यह भी कहता है कि देश के लिए मर मिटने का अवसर आया है। तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। हम तो बलिदान करके दुनिया से जा रहे हैं। अब यह देश तुम्हारे सहारे छोड़कर जा रहे हैं। इसे शत, इसे शत्रु से बचाकर रखना। तो बच्चों, यहाँ पर यही बताया गया है कि पहला जश्न कौन सा होना चाहिए? तो लड़ने का, मर मिटने का, और उसके बाद हम विजय का उत्सव, यानी हम जितने जोश के साथ हम लड़ेंगे, वही जो ताकत हमारे अंदर होगी, उसी से ही हम क्या करेंगे, अपनी जीत हासिल करेंगे और फिर उस जीत का जश्न हम बाद में मनाएँगे। पहला जश्न होगा लड़ाई का, लड़ने का, मर मिटने का। तो इस तरह से बच्चों, हमारे भारतीय जवान हमारे देश की सीमाओं पर रहकर हमारे, हमारी सुरक्षा के लिए इतना अपना बलिदान दे रहे हैं। आज हम यहाँ बैठकर हमारे जो सुख दुख, हम जो भी त्यौहार जो मनाते हैं, ये सब उनकी मेहरबानी है जो हमारी पहरेदारी कर रहे हैं, हमारे सीमाओं पर हमारे देश की रक्षा कर रहे हैं। उन सैनिकों की मेहरबानी से हम सब देशवासी हमारे यहाँ पर हम जो रोज़ का सुबह से शाम तक जो हमारे जीवन है वो केवल उनके ही सहारे हम बिंदास्त जी रहे हैं। हमें उनका शतशः आभार मानना होगा और हमें उनके लिए हमेशा गर्व से हमारा सर ऊँचा होना चाहिए। बच्चों, ये सैनिक हमारे देश की रक्षा के लिए और हमारे देशवासियों की रक्षा के लिए इतना कुछ करते हैं और हम उन्हें कितना याद करते हैं। हमारे मन में उनके प्रति कितनी बड़ी श्रद्धा होनी चाहिए और वक्त आए तो हमें भी इस तरह से मर मिटने का और अपने देश के लिए लड़ने का अगर हमें अवसर मिले तो ज़रूर हमें उस अवसर को नहीं छोड़ना चाहिए। इस कविता को पढ़ने के बाद हमें उस सैनिक की पूरी ज़िंदगी और जीवन के बारे में पता चल रहा है कि किस तरह से होता है एक सैनिक का।
और इस कविता की आखिरी कड़ी है, खींच दो अपने खूह से ज़मीं पर लकीर, खींच दो अपने खूह से ज़मीं पर लकीर, इस तरफ़ आने पाए न रावण कोई। तोड़ दो हाथ अगर हाथ उठने लगे, तोड़ दो हाथ अगर उठने लगे, छू न पाए सीता का दामन कोई। राम भी तुम तुम ही लक्ष्मण साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। तो बच्चों देखो, ये काना जो है, ये कविता है, उसे पढ़ते ही हमारे शरीर पर हमारे रोम रोम खड़े हो जाते हैं, जो हमारे अंदर अपने देश के प्रति और हमारे उन जवानों के प्रति एक आदर और एक श्रद्धा का स्थान निर्माण हो जाता है। तो यहाँ पर लकीर यानी रेखा, हाथ उठाना यानी आक्रमण होना या करना, दामन यानी आंचल। तो ये आखिरी जो चौथी पंक्ति कड़ी है, उस कड़ी का अर्थ है कि सैनिक कहता है, तुम अपने खून से धरती पर एक रेखा ऐसे खींच दो, अर्थात तुम अपने बलिदान से शत्रु को सीमा के बाहर ही रोक दो। हमारी सीमा के अंदर फिर से कोई रावण यानी कोई दुश्मन घुस न आए, फिर से कोई अत्याचारी आक्रमणकारी हमारे देश में न घुस आए। और अगर किसी आक्रमण आक्रमणकारी का हाथ हम पर प्रहार करता है तो उसे तोड़कर रख दो। सावधान रहो, कहीं कोई शत्रु सीता के दामन पर हाथ न लगा पाए। यानी ये धरती को उन्होंने सीता कहा है। तुम ही राम हो, तुम ही लक्ष्मण हो, स्वयं को पहचानो और तुम ही भारत की रक्षा को, तुम ही भारत के रक्षक हो, रखवाले हो। अब हम यह देश तुम्हारे हवाले करके दुनिया से जा रहे हैं, इसकी रक्षा करना। यही इस आखिरी पंक्तियों में कवि जो हमारा बलिदानी सैनिक है वो हमें कह रहा है कि तुम ही राम हो, तुम ही लक्ष्मण हो, तुम अपने आप को पहचानो कि तुम राम हो या लक्ष्मण हो, और आपको इस सीता रूपी धर भारत भूमि को बचाना है और शत्रु रूपी रावण को सीमा के पार ही आपको रोकना है। कभी उसे अपने सीमा के भारत भूमि के अंदर उसे प्रवेश करके नहीं देना है। और उसके लिए तुम्हें क्या करना होगा, अपने खून की लकीर खींचनी पड़ेगी, यानी खुद का बलिदान देना पड़ेगा। हम तो इस तरह से अपने देश की रक्षा के लिए हमारा बलिदान देकर शहीद हो रहे हैं, अब इस हमारी जगह पर आपको आना है और इसी तरह से अपने भारत भूमि की रक्षा करना है। यही यहाँ पर इस कविता में उस बलिदानी सैनिक ने यहाँ पर अपनी आत्मकथा यानी अपने विचारों को यहाँ पर व्यक्त किया है। तो बच्चों, ये एक सैनिक नहीं, हमारे बॉर्डर पर काम करने वाले और हमारे भारत देश में हमारे भारतीय जो सैनिक है, उन सभी सैनिकों की मिलकर एक प्रतिनिधित्व के रूप में यह कविता हमें यहाँ पर प्रस्तुत की गई है। बच्चों, अक्सर आपको सैनिक की आत्मकथा इस तरह से अगर कोई अनुच्छेद लेखन लिखने के लिए आ जाए तो आपको यह कविता बहुत ही लाभदायक होगी। यह कविता में एक सैनिक ने अपने पूरे जीवन के बारे में और अपनी इच्छाओं और देश के प्रति किस तरह से उसकी तड़प है, लगन है, उस लगन को उसने यहाँ पर व्यक्त किया है और वो किस तरह से जाते जाते शहीद होते होते वह अपने देशवासियों को और अपने अन्य साथियों को किस तरह से प्रोत्साहन दे रहा है अपने देश की भूमि को बचाने के लिए, यही इस कविता में बहुत अच्छी तरह से कैफ़ी आज़मी ने यहाँ पर प्रस्तुत किया हुआ है। बच्चों, इस गीत को सुनने के बाद हमें देश हित, बलिदान और संघर्ष करने की प्रेरणा तो मिलती ही है। जब देश पर कोई विदेशी आक्रमणकारी चढ़ आ जाए तो हम भी, हमें भी जी जान लगाकर देश की रक्षा करनी चाहिए। युद्ध में चाहे कितने भी संकट आए, चाहे बर्फीली आंधियों का सामना करना पड़े, चाहे सांस रुक जाए, नसें जम जाए, मौत सामने आ जाए, तो भी हमें बलिदान देने से पीछे नहीं हटना चाहिए। हमारी भारत भूमि हमारे लिए दुल्हन के समान है और हमें ही उसकी रक्षा करनी है। यदि यह सीता है तो हम राम और लक्ष्मण हैं। हमें एक के बाद एक बलिदानी काफिले तैयार कर, करने ही हैं ताकि हम आखिरी दम तक हमारे देश की रक्षा के काम आ सके। तो बच्चों, यही हमारे भारतीय जवानों की जो कहानी है यहाँ पर व्यक्त की गई है, उनके जीवन। बच्चों, आपने बॉर्डर पिक्चर तो देखा ही होगा। उस फ़िल्म में जिस तरह से वो सैनिकों की यही कथा वहाँ पर व्यक्त की गई है, तो किस तरह से हमारा सैनिक बॉर्डर पर रहता है, तो किस तरह से उसकी भी अपनी खुद की बहुत सारी समस्याएँ होती है, लेकिन वो अपनी समस्याओं को पकड़ कर नहीं रखता है, अपनी समस्याओं को दूर, अपने कर्तव्य पर वो दक्ष रहता है, क्योंकि उसका सबसे पहला कर्तव्य होता है अपने देश की रक्षा करना और देश के लिए मर मिटना। बच्चों, जब ये सैनिक अप, सैनिक जब भर्ती हो जाता है, जब ये पहराव पहनता है, तभी वह शपथ लेता है अपने देश की रक्षा के लिए, क्योंकि उसके लिए सभी पूरा देश यानी हमारे भारत देश के सभी देशवासी उसका परिवार होता है और उन सभी परिवार की उसे रक्षा करनी पड़ती है। तब यह सैनिक किसी भी प्रकार के कोई भी भेदभाव यहाँ पर नहीं करता है और वह सबकी रक्षा के लिए लड़ता है और शहीद हो जाता है। बच्चों, जिस तरह से सैनिक में भर्ती होते ही वह व्यक्ति, वह सैनिक अपने सर पर मौत का कफन बाँध कर ही निकलता है और उसे वो गर्व होता है। और जब वो लड़ता है और लड़ते लड़ते अपने काम पर कर, करते हुए जब वो शहीद होता है तो वो अपने आप पर और उसका परिवार भी अपने आप को बहुत गर्वीला महसूस करता है। तो बच्चों, यह कविता आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी और इस कविता को पढ़ने के बाद आपके मन में भी शायद अपने भारत देश के प्रति, उस सैनिकों के प्रति आपके भी मन में एक श्रद्धा का स्थान है। बच्चों, आप भी ऐसे हमारे भारत आ, हमारे भारतीय सैनिकों में आप भी जाकर अपने देश की रक्षा कर सकते हैं और अपने देश का नाम ऊंचा कर सकते हैं, अपने सैनिकों की संख्या बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर भी डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, सभी प्रकार के बड़े बड़े ऑफिसर्स, बहुत बड़े बड़े पोस्ट होते हैं जहाँ आप अपना अच्छी तरह से ज़िंदगी संवार सकते हैं और अपना कुछ एक अच्छा काम करने का एक अवसर आप लोगों को मिल जाता है। अपने देश के प्रति अगर आपको स्नेह है, प्रेम है, तो आप लोग भी इस सैनिक की गाथा को सुनकर ज़रूर आपके मन में भी ऐसे हमारे देश की रक्षा के प्रति भावना जागृत हुई होगी। तो बच्चों, यही पर हमारी कविता समाप्त होती।